नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल। साथियों, आज हम एक बेहद अहम मुद्दे पर बातचीत करने वाले हैं। यह आपके जीएस का पेपर टू से जाकर के जुड़ेगा, यानी कि पॉलिटी वाला सेगमेंट से। मुद्दा क्या है? यह Parliament के का मुद्दा है। यहाँ पर एक संसद सदस्य हैं जो दूसरे संसद सदस्य पर कुछ आरोप लगा रहे हैं। मामला क्या है उस पर हम डिटेल से चर्चा करेंगे। यहाँ पर तृणमूल कांग्रेस की सांसद हैं महुआ मोइत्रा, इन पर आरोप लगाया गया है। बीजेपी के सांसद हैं झारखंड से, उनके द्वारा आरोप लगा है। इसको हम डिटेल से देखेंगे। पहले देखिए कि महुआ मोइत्रा पर पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने का आरोप लगा है। अब प्रश्न सबसे पहले ये उठता है कि क्या कोई सांसद, आपने कभी ऐसा सुना है कि Parliament में या कोई विधायक हो विधानसभा में प्रश्न पूछने के लिए पैसे लेते हों? आप ये तो जानते हैं कि विधायक हों तो वो विधानसभा में, संसद सदस्य हों तो वह संसद में जाकर के प्रश्न पूछते हैं, ठीक है, वहां जाकर के सवाल जवाब जब कार्रवाई होती है उसमें शामिल होते हैं चर्चा पर चर्चा में। तो उनका प्रश्न पूछना जनता के तरफ से वाजिब जान पड़ता है, क्योंकि वो जनता के प्रतिनिधि होते हैं। लेकिन क्या वह किसी से पैसे लेकर के प्रश्न पूछ सकते हैं अंदर में? यही बात जो है अभी चर्चा का विषय बना हुआ है। इसमें क्या मुद्दा आया है, क्यों इसे विशेषाधिकार का हनन कहा जा रहा है, या संसद की जो कार्रवाई है उसकी अवमानना का मामला बताया जा रहा है, क्यों मांग की जा रही है कि इनको निलंबित कर देना चाहिए। और अभी चूंकि इन पर जांच हुआ नहीं है, यह मसला सिर्फ एक आरोप तक रहा है, तो हम यह भी देखेंगे कि क्या इससे पहले कभी ऐसा हुआ है कि Parliament में कुछ संसद सदस्य हों जो पैसे लेकर के प्रश्न पूछे हों, ठीक है, यानी कि आप कह सकते हो किराए का प्रश्न हो गया है ना, किसी ने दिया कि मेरे हित से जुड़े हुए प्रश्न जाकर के आप सदन के अंदर पूछिए। तो इन सब चीजों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। उससे पहले आपके लिए एक सूचना है, और सूचना यह है कि देखिए, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए सबसे जरूरी हो जाता है कि आप अभ्यास करें। आप जानते हैं कि civil services examination में पिछले कुछ वर्षों में प्रीलिम्स का जो स्टेज हो गया है वह सबसे कठिन हो गया है। ये सिलेक्शन नहीं, रिजेक्शन का स्टेज हो गया है। इसलिए बहुत आवश्यक है कि इसका सही अभ्यास किया जाए, इसकी दशा भी सही हो और दिशा भी सही हो। इसके लिए Sanskriti IAS ने टेस्ट सीरीज जारी किया है। और यदि मैं UPSC प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज की बात करूं जो 2024 के लिए होने वाला है, तो यह टेस्ट प्रारंभ हो चुका है 15 अक्टूबर, जो बीता 15 अक्टूबर है उसको उस दिन पहला इसका टेस्ट हुआ था। यदि मान लीजिए आप में से कि, किसी ने यह टेस्ट ना दिया हो तो यह टेस्ट जो है वह डेमो टेस्ट होता है, पहला टेस्ट वह फ्री में उपलब्ध होता है। तो इस टेस्ट को आप अभी भी दे सकते हैं। Sanskriti IAS का ऐप आप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, और ऐप पर जाकर के आप लॉगिन कीजिए और पहला टेस्ट बिल्कुल मुफ्त दे लीजिए। आपको सही लगे तो बाकी आप ले सकते हैं कोर्सेज। इसमें क्या है कि टोटल जो है चौंतीस टेस्ट होगा, जिसमें से छब्बीस जो है सामान्य अध्ययन का रखा जाएगा और फिर आठ टेस्ट जो है वो सी सेट का रखा जाएगा। क्योंकि सी सेट की तैयारी करना बेहद जरूरी माना जाता है। शुल्क जो है पंद्रह हजार रखा गया है, लेकिन प्रथम 200 छात्र यदि जो भी एडमिशन लेते हैं उनके लिए सात हजार रखा गया है। इसी तरह से यूपी पीसीएस प्रीलिम्स का भी टेस्ट सीरीज रखा गया है और यह पाँच नवंबर से प्रारंभ होने वाला है। बीस टेस्ट इसमें होगा, जिसमें पंद्रह जो है समान अध्ययन का और पांच सी सेट से लिया जाएगा। शुल्क इसका दस हजार रखा गया है और दो सौ प्रथम विद्यार्थी जो नामांकन लेंगे उनके लिए पाँच हजार रखा गया है। इस संबंध में आपको विशेष जानकारी के लिए यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। टेस्ट की भाषा जो होगी वह इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में होगा। इसके अलावा जो लोग ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं वह ऑनलाइन भी ऐप के माध्यम से दे सकते हैं, जो ऑफलाइन देना चाहते हैं वो ऑफलाइन भी दे सकते हैं। और यह sanskriti IAS के दिल्ली और प्रयागराज दोनों ही केंद्रों पर यह जो टेस्ट है वह संचालित किया जाएगा। जो भी टेस्ट आपका होगा तो उस टेस्ट के प्रश्नों का विस्तृत व्याख्या भी आपको दिया जाएगा ताकि आपके पास सही जानकारी पहुंच जाए। तो इसके लिए आप sanskriti IAS का वेबसाइट विजिट कर सकते हैं और इस संबंध में विशेष जानकारी ले सकते हैं। चलिए अब हम चर्चा की तरफ लौटते हैं। आज का मुद्दा क्या है? जैसा मैंने कहा कि बीजेपी एमपी के द्वारा जो तृणमूल कांग्रेस के एमपी हैं उन पर आरोप लगाया गया था। तो BJP MP accuses Mahua Moitra of taking cash to ask questions, पैसे लेकर के प्रश्न पूछने की बात की गई है। अगर देखें कि आरोप क्या है, जिन्होंने आरोप लगाया है उनका नाम है निशिकांत दुबे। ये झारखंड से आते हैं चुन करके, यानी कि झारखंड में एक जगह है गोंडा, वहां के ये सांसद पड़ते हैं और इनका संबंध किस पार्टी से है, वो सत्तारूढ़ पार्टी से है, बीजेपी से। और जिन पर आरोप लगाया गया है महुआ मोइत्रा, इनका संबंध जो है तृणमूल कांग्रेस से है, ठीक है, और ये बंगाल से आती हैं। तो यहाँ पर देखिए निशिकांत दुबे एक वकील हैं जय अनंत देदरई, इनके एक रिसर्च के आधार पर इन्होंने आरोप लगाया है। उस रिसर्च को आधार बनाते हुए इन्होंने कहा है कि कारोबारी जो है दर्शन हीरानंदानी, ये इनसे इन्होंने इनका जो संबंधित प्रश्न है पूछने के लिए कैश लिया है और कुछ गिफ्ट लिया है, और इन्होंने जो भी प्रश्न कहा पूछने के लिए इन्होंने प्रश्न पूछा है। अब प्रश्न क्या पूछा है, तो इनका कहना है कि अडानी ग्रुप के खिलाफ प्रश्न पूछा है, ठीक है। आप जानते हैं पिछले कुछ समय से हिंडनबर्ग का जब रिपोर्ट आया था तो अडानी ग्रुप चर्चा में बना हुआ है, अडानी ग्रुप का शेयर भी लगातार गिरता गया, ठीक है। तो इनका कहना है कि चूंकि ये इन दोनों के बीच जो है कारोबारी तौर पर प्रतिस्पर्धा है और इन्होंने क्या किया है, गिफ्ट और कैश दिया है वहां पर इनको इनको गिफ्ट और कैश दिया है महुआ मोइत्रा को, और फिर इन्होंने इनके लिए प्रश्न पूछा है सदन में। इसका इन्होंने रिपोर्ट भी दिया। इन्होंने कहा कि देखिए इन्होंने क्या किया है, हाल में इकसठ पूरे प्रश्न पूछे हैं, पूरा डेटा निकाला है इन्होंने कि इकसठ प्रश्न पूछे हैं, जिसमें से स्पष्ट देखा जा सकता है कि 50 सवाल जो है वह सिर्फ दर्शन हीरानंदानी के बिजनेस हितों के संरक्षण और उन्हें बढ़ावा देने से संबंधित जान पड़ता है। और ये सवाल जो है अडानी ग्रुप को लेकर के पूछा गया है। हीरानंदानी ग्रुप और अडानी ग्रुप जो है उसके बीच प्रतिस्पर्धा है। प्रतिस्पर्धा कहने का तात्पर्य है कि बहुत सारे टेंडर जो हैं या बहुत सारे क्षेत्र में ये दोनों ही कंपनी एक साथ काम करती है। तो कई बार ऐसा देखा गया है कि जब कोई टेंडर की बोली लगता है, ये दोनों कंपनी एक साथ लगाते हुए नजर आती है और काफी प्रतिस्पर्धा देखा जाता है दोनों के बीच। तो निश्चित तौर पर एक दूसरे की छवि धूमिल करने की बात संभव हो सकती है, इसकी आशंका है। ध्यान रखना है कि यह आरोप अभी सिद्ध नहीं हुआ है, केवल यह आरोप है, अभी जांच भी इस पर नहीं हुआ है, जांच कमेटी भी नहीं बनी है। अब यहां पर इन्होंने यह कहते हुए क्या कार्रवाई की मांग की है, इसको समझ लीजिए। आप जब सबसे पहले ये समझ जाएंगे कि किस तरह की कहा है कि इन पर एक्शन लिया जाना चाहिए, तो आपको यह समझ में आने लग जाएगा कि किसी संसद पे क्या-क्या कार्रवाई किया जा सकता है। इन्होंने कहा कि लोकसभा स्पीकर जो हैं ओम बिरला साहब, उन्होंने उनको इन्होंने एक चिट्ठी लिखा है और चिट्ठी में कहा है कि महुआ मोइत्रा के खिलाफ विशेषाधिकार हनन, दो तीन बातें मैं आपको बताता चलता हूं। पहला चीज क्या हो गया, विशेषाधिकार हनन, हम डिटेल से चर्चा करेंगे। सदन की अवमानना, ये दो बातें का आरोप इस पर लगा है। और इसके अलावा इन्होंने कहा है कि आईपीसी की धारा 120 ए जो है, इसके तहत इन पर आपराधिक मुकदमा भी चलाया जाना चाहिए और इन्हें सदन से निलंबित कर देना चाहिए, सस्पेंड कर दीजिए इन्हें। स्पीकर इस मामले में एक जांच कमेटी बनाए, इन्होंने इसकी मांग की है कि आप एक जांच कमेटी बना दीजिए और जब तक यह जांच कमेटी जो है जांच पूरी नहीं कर देती है तब तक लोकसभा की सदस्यता से इन्हें सस्पेंड कर देना चाहिए। यह पूरी मांग की गई है। तो मामला यहां से हम पकड़ में हमारे आ जाता है कि हम विशेषाधिकार हनन पर बात करेंगे, सदन की अवमानना पर बात करेंगे और हम यह देखेंगे कि आईपीसी की धारा 120 ए क्या होता है। समझ में आ गया कि हमारा यहां से पॉइंट क्या मिल जाता है, इसको लेकर के हम चर्चा करने वाले हैं। अब यहां पर समझ लीजिए विशेषाधिकार हनन प्रस्ताव। अभी आप बहुत दिमाग मत लगाइए, आप मान लीजिए आपको कुछ नहीं आता इस टॉपिक से। सबसे पहले शब्द को देखिए, यहां क्या कहा गया है, विशेषाधिकार। अधिकार की सबसे पहले बात की गई है और अधिकार में एक शब्द जुड़ा हुआ है विशेष अधिकार। तो विशेष अधिकार कुछ दिए गए हैं, किसको दिए गए हैं, संसद के सदस्यों को दिया गया है। विशेष अधिकार किसी विशेष परिस्थिति में ही किसी विशेष व्यक्ति को ही दिया जा सकता है। मोटा मोटी ये सोच के आप चलिए, ताकि आप, मैं चाहता हूं कि आपका जो इस पर जो एक तरह से तार्किक क्षमता है उसका विकास हो सके। संसद के कामकाज के संचालन के लिए संसद के जो सदस्य होते हैं उनको कुछ विशेष अधिकार दिया जाता है। मान लेते हैं कि जो आम नागरिकों को नहीं है तो वह अधिकार दिया जाएगा। अब यहाँ पर कामकाज के संचालन के लिए क्या होता है, जैसे कि वह सदन के अंदर बहस कर सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं किसी मुद्दे पर। जब वो कार्रवाई चल रहा हो सत्र का तब उन्हें अरेस्ट नहीं किया जा सकता है। एक दिन मैंने इस पर पूरे डिटेल से चर्चा किया है, प्लेलिस्ट में जाके करंट अफेयर्स प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। तो यहाँ पर मोटा मोटी यहाँ समझिए कि इन्हें कुछ अधिकार दिया गया है ताकि ये कामकाज में सदन का जो चर्चा चले, कामकाज हो, उसमें वह भागीदार बन सके। अब इस तरह का इन्हें अगर विशेषाधिकार दिया गया है और उस अधिकार का ये उल्लंघन करते हैं, अतिक्रमण करते हैं, तो जाहिर सी बात है उस विशेषाधिकार का इन्होंने उल्लंघन किया है, यदि ऐसा पाया जाता है तो। इसके अलावा किसी भी सदस्य द्वारा विशेषाधिकार हनन प्रस्ताव लाया जा सकता है, सदन के किसी भी सदस्य द्वारा। यह जरूरी नहीं है कि उस पार्टी से संबंधित हो या विपक्ष की पार्टी से संबंधित हो। अब अगर मान लीजिए विशेषाधिकार प्रस्ताव लाया गया तो सदन का जो भी अध्यक्ष होगा वह उस प्रस्ताव को या तो स्वीकार कर ले, ठीक है, एक्सेप्ट कर ले कि हाँ इन्होंने विशेषाधिकार का हनन किया है और फिर उस पर कार्रवाई हो, अथवा ये जो अध्यक्ष हैं अगर स्वीकार नहीं करते हैं, इनको लगता है कि पहले जांच वगैरह पुख्ते तौर पे हो जाना चाहिए, तो ये क्या करेंगे, विशेषाधिकार समिति होता है, कई तरह की समिति होता है, मैंने पहले भी ये लेक्चर लिया हुआ है। तो ये क्या करेंगे, विशेषाधिकार समिति के पास यह मुद्दा जो है यह भेज देंगे, यहाँ फिर जांच का मामला होगा जो अभी कहा भी गया है। अब आपने ये एक बात तो समझ लिया कि विशेषाधिकार का हनन क्या हुआ। अब हम समझते हैं यहाँ पर कि सदन की अवमानना का अर्थ क्या होता है। देखिए, कोई भी ऐसा कार्य संसद के सदस्य के द्वारा होता है जो कि सदन की प्रतिष्ठा में ठेस पहुंचाए, उसकी गरिमा में ठेस पहुंचाए, क्योंकि लोकतंत्र का सबसे बड़ा मंदिर वो है, वहां जनता के प्रतिनिधि जाते हैं, तो माना जाता है कि वो जनता के जुड़े हुए जो मुद्दे हैं, जन सरोकार के जो मुद्दे हैं, उस पर वो चर्चा करेंगे। लेकिन यदि उसके गरिमा में किसी प्रकार की कमी करते हैं तो वह सदन की अवमानना माना जाता है। कोई भी ऐसा कार्य जो संसद के किसी सदन के काम में बाधा भी डाले, कोई सदस्य है उसके काम में बाधा भी डालने का कोई और सदस्य प्रयास करते हैं तो भी होगा। इसके अलावा जब भी जैसे लोकसभा का कार्य चलता है, उदाहरण के तौर पे देखते हैं तो लोकसभा सचिवालय होता है, सचिवालय में बहुत सारे अधिकारी होते हैं, ठीक है, तो उनके कामकाज में भी यदि कोई बाधा डाला जाता है तो यह माना जाएगा कि उसके कर्तव्यों के निर्वहन में आपने बाधा डाला है, तो सदन की अवमानना का आरोप जो है उस पर लगेगा। अब दो बातें हमने देख लिया, विशेषाधिकार का हनन हमने देख लिया और हमने ये देख लिया कि सदन की अवमानना क्या होता है। एक बात मैंने और कहा था जो इन पर आरोप लगाते हुए कहा गया है, मांग किया गया है कि आप क्या कीजिए कि आईपीसी का सेक्शन 120 ए के तहत इन पर आपराधिक मुकदमा चलाइए। तो क्या है 120 ए, यहां पर ध्यान रखना है आपको, आईपीसी सेक्शन 120 ए, ये आर्टिकल 120 ए नहीं है। कई बार ना कंफ्यूजन होता है और जब इस तरह की चीजें आ जाती है और विकल्प में आपको आ जाता है तो आप सोचते हैं ये संविधान की बातें हैं। ध्यान रखना है यह संविधान का आर्टिकल 120 ए नहीं है, यह आईपीसी सेक्शन 120 ए है। मामला क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके तहत क्या कहा गया है कि दो व्यक्ति या दो से अधिक व्यक्ति जब कोई अनैतिक कार्य करता है, अवैध कार्य करता है या किसी कार्य को, कोई अवैध कार्य है उसको बहुत वैध तरीके से दिखाता है, गलत काम कर रहा हो पर इस तरह से कर रहा हो, इतनी सफाई के साथ कर रहा हो कि वह लग रहा हो कि बिल्कुल वैध काम हो, तो उसको माना जाएगा आपराधिक षड्यंत्र। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, अगर ये मामला जांच में पूरा होता है तो इस 120 ए पर उदाहरण के द्वारा फिट करके देखिए कि महुआ अगर प्रश्न पूछती है पैसा लेकर के, तो निश्चित तौर पर यह क्या हुआ, यह गलत काम हुआ। तो यहाँ पर यही कहा गया कि ये अवैध कार्य है और अवैध कार्य को क्या करना है, बिल्कुल एक अच्छे तरीके से किया गया। उनको पैसा मान लेते हैं कि अगर पैसा दिया गया, उस पैसे के हिसाब से उनके मन मुताबिक उन्होंने जाके प्रश्न पूछा, जबकि वो जनप्रतिनिधि हैं, जनता के अनुकूल प्रश्न करने चाहिए। तो ये तरीका जो है बिल्कुल साफ गोई से किया जाता है। इसी बात को लेकर के कहा जाता है कि इस तरह की चीजें हुई है तो ऐसे जो संसद सदस्य हैं उस पर आपराधिक षड्यंत्र चलना चाहिए। अब हम देखते हैं कि क्या पहले कभी ऐसा हुआ है, इस तरह की घटना हुई है, या Parliament के लिए सबसे नई बात यह है। ऐसा है कि यह बिल्कुल भी नई बात नहीं है, इस तरह की घटना देखा जा चुका है। और जो ये घटना था वह एक स्टिंग ऑपरेशन हुआ था, कुछ पत्रकारों ने किया था और इस ऑपरेशन का नाम दिया था ऑपरेशन दुर्योधन। अब ऑपरेशन दुर्योधन क्या है? देखिए, ऑपरेशन दुर्योधन के तहत क्या हुआ था, ये 2005 का मामला है। इस ऑपरेशन के तहत क्या हुआ था कि इस पर आरोप लगा था, पहले से कुछ पत्रकारों को इस बात की भनक थी कि कुछ संसद सदस्य जो हैं पैसा लेकर के कुछ हितधारकों का प्रश्न पूछने वाले हैं, इसलिए स्टिंग ऑपरेशन किया। स्टिंग ऑपरेशन का मतलब समझते हैं, यानी कि हम आपसे बात कर रहे हैं, मेरे पास कोई कैमरा फिट है जो गुप्त कैमरा है, आपको पता नहीं, आपकी सारी बातें हमने रिकॉर्ड कर ली, बाद में हम उसको प्रसारित कर देंगे। तो कुछ पत्रकार इस तरह का काम करते हैं। तो यहाँ पर जो दो वेबसाइट हैं, एक तो आप जानते हैं निजी चैनल है आज तक, दूसरा है न्यूज वेबसाइट कोबरा पोस्ट। इन दोनों के पत्रकारों ने यह काम मिलकर के किया था। इस स्टिंग ऑपरेशन में यह बात क्लियर हो गया था कि संसद में पैसे लेकर के सवाल किया गया है या करने की बात जो कही गई है उसके लिए पैसा लेने की वादा किया गया है। 2005 को इस स्टिंग ऑपरेशन का प्रसारण हुआ और इसमें फिर यह दिखाया गया कि 11 संसद सदस्य जो हैं सवाल करने का वादा करके पैसे ले रहे हैं। तो इस पर फिर कार्रवाई भी हुई थी और कार्रवाई के तहत जो है 10 सांसद जो है लोकसभा से निलंबित कर दिए गए थे और एक सांसद जो है वह राज्यसभा से थे। अब यहाँ पर समझिए कि सदन में मतदान द्वारा सभी सांसदों को सदन से बर्खास्त कर दिया गया, यानी कि मतदान हुआ था, जो भी विभिन्न पार्टी के लोग रहते हैं उसके अंतर्गत सभी ने कहा कि यह कार्य जो है बिल्कुल गलत हुआ है, क्योंकि इससे क्या होता है कि पूरे Parliament की प्रतिष्ठा पर प्रश्न लग जाता है, जनता का विश्वास टूट जाता है जनप्रतिनिधि से। इसलिए सभी ने कहा कि नहीं, यह काम जो है काफी अवैध भी है और अनैतिक भी है, इसलिए मतदान करके सभी सांसदों को सदन से बर्खास्त कर दिया गया था। अब यही मांग जो है फिलहाल बीजेपी के जो एमपी हैं उनके द्वारा किया जा रहा है। फिलहाल मुद्दा यही है। अब देखना होगा कि क्या जांच कमेटी इस पर बनाते हैं, चूंकि स्पीकर को चिट्ठी लिखा गया है, स्पीकर इस पर क्या कार्रवाई करते हैं, क्या वह जांच कमेटी बनाते हैं या आरोप को सीधा स्वीकार कर लेते हैं। जांच कमेटी बनती है अगर विशेषाधिकार हनन कमेटी वाला, तो वह फिर क्या रिपोर्ट देगी, वह किस तरह का जांच करेगी, क्योंकि बहुत सारे अभी इसमें पेचीदा बना हुआ है। समय के साथ आप इस पर अपडेट रहिए, क्योंकि कुछ ना कुछ अपडेट इस पर आता रहेगा। तो वह सिर्फ current affairs रहेगा, जितना मुद्दा मैंने आपको बता दिया लगभग बेसिक वही बातें रहेंगी। अब इस पर एक संभावित प्रश्न है और प्रश्न जो है ऑपरेशन दुर्योधन के संदर्भ में ही है। ऑपरेशन दुर्योधन किससे संबंधित है? चार विकल्प दिए गए हैं। तीसरे अरब इजराइल युद्ध के बाद अरब देशों से भारतीय नागरिकों को बाहर निकालने का अभियान है। बी देखिए, सांसदों द्वारा पैसे लेकर संसद में सवाल करने के खुलासे से संबंधित एक स्टिंग ऑपरेशन है। सी है, राष्ट्रपति चुनाव में सांसदों द्वारा पैसे लेकर मतदान करने के खुलासे से संबंधित एक स्टिंग ऑपरेशन है। और डी है, सांसदों द्वारा पैसे लेकर सदन से अनुपस्थित रहने के खुलासे से संबंधित एक स्टिंग ऑपरेशन है। यहाँ पर जो भी आपको सही जवाब लगे उसका कमेंट बॉक्स में आप जवाब लिख दीजिए। देखिए, जब भी आप विकल्प देखिए तो आप यह देखिए कि यह विकल्प जो एक सही होगा और बाकी विकल्प जो बनाया गया है वह विकल्प क्यों बनाया गया है, किस तरह से उसकी तैयारी की गई है, अगर कोई विकल्प गलत है तो उसके पीछे का तर्क क्या है, यह भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। Thank you.